Hey guys, this is Preeti आज हमनों discuss करने वाले हैं 15 June की Current Affair आज जो भी important questions होंगे उसको हम लोग इस वीडियो में cover करेंगे वीडियो को सुरू करने से पहले मैं चाहूंगे कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जो प्रेस करें साथ ही साथ अगर आपको इस वीडियो की PDF डाउनलोड करनी है तो आप हमारी वेबसाइड exam.net से PDF को डाउनलोड कर सकते हैं और easily revision कर सकते हैं तो देखते हैं कि आज का हमारा पहला question क्या है पहला question है हमारा कि विश्व बाल श्रम निशे दिवस कम मनाया जाता है तो यह मनाया जाता है 12 जून को 12 जून को विश्व बाल श्रम निशे दिवस मनाया जाता है इसकी सुरुवात किसने किया है इसकी सुरुवात किया है अंतर राष्ट्री स्रम संगठन 2002 में इसकी सुरुवात किया गया था अंतर राष्ट्री स्रम संगटन के द्वारा अब इसकी सुरुवात किया गया है तो इसका कुछ ना कुछ मोटीफ भी होगा कुछ ना कुछ उद्देश भी होगा तो इसका उदेश है कि 2025 तक बाल स्रम के सभी रूपों को समाप्त कर देना चाहिए ठीक है? 2025 तक बाल स्रम के सभी रूपों को समाप्त कर देना चाहिए चले, next question के हम लोग बात करते हैं कि अगला question के है हमारा? तो अगला question है हमारा कि चीन ने भारत के लिए अपना नया ambassador, नया राजदूत किसे बनाया है? तो सुई वैदों को, ठीक है? किसे बनाया गया है? सुई वैदों को बनाया है चीन के दोरा भारत के लिए अपना नया राजदूत यार रखेगा अगला कुश्यन है हमारा他是 कुछक प्रसक्राइब आप ग्राम करनाटक ते तो यह प्रसक्राइब करनाटक का देखें रहाएं आप करनाटकific कि बात करें तो करणाट कणाटि रुपिज़ इस का चाहिए सब्सक्राइब जिए जान ता ceux 749 को दो दसमल्हे त्ीन करोड पे की लागत से लगा करके एक स्वालर लेंप दिया गया हम लोग बात करें लिए तो 30 इस्सा था यह रहा है स्यंके लिए इसको याद रखी का शोलर लेंब दिया गया है जो आगर कभी इसमें प्रॉबलम आती तो ई चेंज के पहले लोगों ने पढ़ा था कि बाच्छा मत् odoris में एक ऐसा गाओ जहां पे शओर रसुई घर भारत का पहला सौर रसुई घर कहां पे तो बाच्चा मत्र प्रोसमें बाच्चा एक छोटा सा गाओं है करो 75 गर का करद जहां पे जो पूरा काम है वा किसे हो रहा था खाने का वह हो रहा था सौर उर्जा के द्वारा इसके अलामा अगर हम लोग बात करें कि सौर उर्जा तो अला संचालित पहला द्वीब कौन सा है तो दीव अपने सुनाओं का सौर उर्जा तो अला संचालित द्वीब कौन सा है दीव चली, next question की बात करते हैं राजिसभा का नेता किसी चुना गया तो राजिसभा का नेता चुना गया है थावर चंद गहलोद को उनका नाम क्या है? थावर चंद गहलोद को और यह है क्या? तो केंडरी सामाजित न्याय वह ससकती करण मंत्रे इन्हीं को चुना गया है राजिसभा का नेता इसके पहले जो सरकारती 2014-2019 तक उसमें राजिसभा के नेता कौन थे तो अरूर जोटली थे उसमें राजिसभा के नेता अब थावर्चन गैलोट कहां से बिलोंग करते हैं तो ये मद्ध प्रदेश से बिलोंग करते हैं और कौन सी पार्टी से संबंध रखते हैं तो BJP से ये भी याद रखेगा राजसभा का नेता जो होता है वह व्यक्ति होता है जिसके पास कैबिनेट मंतरी ते था मनोनीत मंतरी का दर्जा प्राथ हो पहले राजसभा के नेता कौन थे गोपाल श्वामी आयंगर इसको याद रखेगा अगला कीशन है मारा फ्रेंच आपण में महीला एकलवर का खिताब किसने जिता अब मैंने भी आपको पड़ाया था प्रेंच ोपिन में महीला एकलवर का किताब किसने जिता तो एसले बार्ती ने किसने जिता है ऐस ले बारती ने महिला दिखे कुल चार Grand Slam होते हैं चार मैच होते हैं दिनको अगर हम लोग समराइस कर दें तो क्या बनता है Grand Slam एक तो होता हमारा ऑश्ट्रेलियन ओपन फिर होता हमारा फ्रेंच उपन उसके बाद है हमारा युएस आपन और फॉर्थ हमार विबलेटन उपन जिसमें से फ्रेंच उपन कहां पे खेला जाता है तो यह खेला जाता है तो यह थी इससे हमें पढ़ना है तो चले पूरुस एकल वर्ग कहां किस ने जीता तो राफिल नडाल ने जीता है पूरुस एकल वर्ग पुरुस यूगल वर्ग की बात करें तो केविन क्रावियज और अंध्रियास मियस इन लोगों ने जीता है पुरुस यूगल महिला यूगल की बात करें तो तिमिया बाबोस और क्रिश्टलीना ने जीता है महिला यूगल और मिस्रित यूगल की बात करें तो लातिशा चान और इवान दोदिच इन दोनों ने जीता है हमारा मिस्रित यूगल चले बात करते हैं हम लोग अगले क्वेशन की अगले कुश्यन है हमारा फोप से द्वारा जारी की गई सबसे अधिक कमाई करने वाले खिलाडियों की सूची में पहले सान पर कौन है तो पहले सान पर है लियोनल मेस्ट्री यह काफी important है कि लियोनल मेस्ट्री क्या करते हैं तो यह footballer है और ये फुटबॉल खेलते हैं कि कहा के हैं तो अर्जेंटीना के हैं और बर्सिलोना फुटबॉल क्लब के लिए फुटबॉल खेलते हैं उसके अलावा सेकेंड नमर पे कौन है तो क्रिष्टियानो रोनाल्डो है या भी फुटबॉलर है और या पुर्टगाल के लिए मैच खेलते हैं अच्क आब कि मन ने आ रहा होगा क्या कोई भारती नहीं है तो है भारती है लेकिन बहुत ज्यादा पिछे हैं सावे của ध öm с beiden उच्छी में है उनकी रेंग क्या है उनकी रेंगь है सौमी रेंग ठीक यह 25 مिलियों डॉलर कमाते हैं याद रखेगा चले नेक्स्ट वेशिन की बात करते हैं ट्रैफिक इंडेक्स में भारत की राजदानी दिल्ली कौन से पाइदान पर इस्तित है तो दिल्ली चौथे पाइदान पर इस्तित है अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि नंबर वन पे क्या है नमबर वन पे है मुंबई में लोग जहां के लिए किसी भी जगान के लिए निकलते हैं तो ट्रैफिक के कारण उन्हें 65% जादा देरी हो जाती है अब बात आती है कि यह रिपोर्ट किसने जारी किया तो यह रिपोर्ट जारी किया गया है यह रिपोर्ट जारी किया है यह 56 देशों के 403 सहर इसमें शामिल है तो नमबर वन पे हमारा मुंबई है सगें पर बुगाटो कोलंबिया है थर्ड पर हमारा लीमा पेरू है फोर्ट पर है कि हमारा दिल्ली है तो इसको याद रखेगा ठीक तो यही था हमारा आज का लास्ट क्वेशन अब हम लोग जो हमारे कल के इंपोर्टन क्वेशन है उसका रिवीजन कर लेते हैं देखते हैं कि कितने लोगों के क्वेशन अंसर मैच करते हैं चलिए वैस्ट्वी कार्बन उस्टरजन में कितने परसंड के ब्रिद्धी हुई है यह रिपोर्ट आई है बीपी बिमारिया हो रही है उनमें भारतियों की जीवन प्रत्यासा कम हो गई है तो यह कितनी कम हुई है तो यह 2.6 वर्स कम हुई है इसका लामत हमारा कि ब्रिटन सरकार द्वारा भारती मूल के किस व्यक्ति को राष्ट मंडल और विदेश कार्याले में मुख अर्थसास्री ने सकत्यों किया था उसके बाद है हमारा खीर भावानी मिला कहां पर लगता है तो खीर हमारा जमुप यह 1.3 में बॉल इसके अलामत हमारा की G20 मंत्री इस तरी बैठा कायोजन कहां पर हुआ है या हुआ है जापान में तो आज के लिए विडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें शेर करें और लाइक करना ना भूलें डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरू क्लि